नो इंट्री के सकसेस के बाद फिल्म प्रेड्यूसर्स ने डिसाइड किया कि वो इस फिल्म का सीट्वल जरूर बनाएंगे और इस सीट्वल का नाम अभी के लिए रखा गया है नो इंट्री में एंट्री लेकिन अब सुन्ने में आ रहा है कि सल्मान खान जो इस फिल्म में पहले काम करने वाले थे वो अब इस में नहीं दिखेंगे और सल्मान की जगा अब इस फिल्म में मुख्य भूमी का में दिखेंगे अरजुन कपूर अनीज बाजमी द्वारा डिरेक्ट की हुई ये फिल्म की स्टार कास्ट अभी तक फाइनलाईज नहीं हो पाई है और ऐसा कहा जाता है कि मेकर्स ने सल्मान का काफी इंतजार किया लेकिन उनके बिजी स्केडियूल के चलते उनके डेट्स मिल पाना मुश्किल था इसलिए उन्हें अक्टर ही बदलना पड़ा सूत्रो की माने तो ये फिल्म अभी तक स्क्रिप्टिंग स्टेज पर ही है और इसलिए इसकी पूरी स्टार कास्ट ही नहीं होगी हलाकि अभी तक इसके बारे में कोई ओफिशल अनाउंसमेंट नहीं की गई है लेकिन क्या अरजुन सल्मान के किरदार को बखुबी निभा पाएंगे आपको क्या लगता है बॉलिवुट की कुछ और खास खबरों के लिए हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले